एक वन में एक चतुर लोमड़ी रहती थी। उस वन में ऐसा कोई प्राणी नहीं था जिसे वो लोमड़ी ठगी ना हो। एक दिन वह लोमड़ी बहुत भूखी थी। वह भूख से बेचैन होकर जंगल में इधर उधर घूम रही थी, मगर उसे जंगल में कुछ खाने के लिए नहीं मिला। तभी उसकी नज़र एक कौवे पे पड़ी जो पेड़ के ऊपर अपनी चोंच में एक रोटी लेकर बैठा था। कौवा को देखकर लोमड़ी को एक तरकीब सूझी और वह पेड़ के पास गई और काले कौवा से बोली,
कौवा भैया कौवा भैया, तुम बहुत सुंदर हो। तुम्हारे जैसा सुंदर कौवा इस जंगल में कोई नहीं है। कौवा भैया, मैंने तुम्हारी बहुत प्रशंसा सुनी है। सुना है तुम बहुत ही सुरीली आवाज़ में गीत गाते हो। तुम्हारे मधुर आवाज़ की सभी दीवाने हैं। मैं भी तुम्हारा गीत सुनना चाहती हूँ। क्या तुम मुझे अपना सुरीला गीत नहीं सुनाओगे?
कौवा अपनी प्रशंसा सुनकर बहुत खुश हुआ और लोमड़ी की मीठी मीठी बातों में आ गया और बिना कुछ सोचे जैसे ही गीत गाने के लिए अपना मुंह खोला, वैसे ही रोटी नीचे गिर गई और भूखी लोमड़ी ने झट से रोटी लेकर वहां से भाग गई। तो बच्चों, इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें झूठी तारीफ से बचनी चाहिए। कई लोग हमें ऐसे मिलते हैं जो अपना काम निकलवाने के लिए हमारी झूठी तारीफ करते हैं और अपना काम निकल जाने के बाद पूछते भी नहीं हैं। तो बच्चों, ऐसे ही कहानी सुनने के लिए वीडियो को लाइक कर कर चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में। Bye bye.